जय हिंद एवरीवन, स्वागत है आपका Vnation111 के एक नए एपिसोड में, जहां आपके लिए लेकर आते हैं इंडियन डिफेंस की प्रमुख अपडेट्स को। सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आज के अपने अपडेट की हम शुरुआत करने वाले हैं Aeronautical Development Establishment से आई एक बड़ी अपडेट से। Aeronautical Development Establishment, जिसको हम क्रमशः ADE के नाम से जानते हैं, वो इस समय Advanced Medium Combat Aircraft, जो कि भारत का 5th generation fighter aircraft है, इसके लिए एक नया cutting edge Digital Flight Control Computer विकसित कर रहे हैं। और नए DFCC को लेकर ये कहा जा रहा है कि एक नेक्स्ट जनरेशन का DFCC होने वाला है, जिसमें जो कोर प्रोसेसर ऑफर किया जाएगा वो बेसिकली तेजस मार्क 1A और तेजस मार्क 2 में इस्तेमाल होने वाले Digital Flight Control Computer की तुलना में तकरीबन 25 गुना ज़्यादा जो computing power है वो प्रदान करेगा। किसी भी मॉडर्न फाइटर एयरक्राफ्ट में जो Digital Flight Control Computer होता है ये एक महत्वपूर्ण भूमिका को सुनिश्चित करता है, क्योंकि ये फ्लाइट कंट्रोल सिस्टम को मैनेज करता है, जिससे कि एयरक्राफ्ट की ओवरऑल स्टेबिलिटी, मनूवरेबिलिटी और जो ओवरऑल परफॉर्मेंस है उसको इंश्योर किया जाता है। आप आसान शब्दों में इन्हें एयरक्राफ्ट का ब्रेन भी कह सकते हैं, जो कि ज़रूरी डेटा को प्रोसेस करते हैं और सेंसर और जो इनपुट डिवाइसेस हैं इनसे डेटा को लेकर के उनको एक्सेस करते हैं। और सही मायने में AMCA के लिए इस next generation Digital Flight Control Computer की हमें काफ़ी ज़्यादा आवश्यकता है, क्योंकि एक नेक्स्ट जनरेशन का फाइटर एयरक्राफ्ट होगा तो जाहिर सी बात है इसको जो computing power है ये काफ़ी ज़्यादा होनी चाहिए। एक्सपर्ट्स भी यही मानते हैं कि Advanced Medium Combat Aircraft जैसे एडवांस फाइटर के लिए जो DFCC है इसमें हमें जो एक बेहतरीन कंप्यूटेशनल पावर है वो चाहिए होगी, ताकि वो इस एयरक्राफ्ट के एडवांस फीचर जिसमें stealth characteristics, sensor fusion, electronic warfare system और दूसरी चीज़ें हैं उनको हैंडल कर सके, खासकर जब बात आती है इनको हाईली कॉन्टेस्टेड एयर स्पेस में ऑपरेट करने की। हालांकि इस प्रकार के सिस्टम को विकसित करना आसान नहीं है, इसके लिए हमें बहुत ज़्यादा एडवांस टेक्नोलॉजी की ज़रूरत पड़ेगी, काफ़ी कॉम्प्लेक्सिटीज़ भी होंगी और हमें एडवांस हार्डवेयर विकसित करने पड़ेंगे जो कि रियल टाइम डेटा प्रोसेसिंग को हैंडल कर सकें और प्रीवियस जनरेशन के जो फाइटर एयरक्राफ्ट है उनसे इनको अलग बना सकें। जैसे कि हमने डिफेंस न्यूज़ के वीडियो में आपको संक्षिप्त रूप से बताया था कि चाइना में जो Su-57 Felon है इनका आगमन हो चुका है और ये पहली एक्सरसाइज है जिसमें Su-57 Felon किसी दूसरे देश गया है। लेकिन इस रिपोर्ट के आने के बाद एक के बाद एक जो लगातार इंडिकेशन मिल रहे हैं वो Aero India में Su-57 के आगमन को लेकर है। आपको बता दें कि इस समय Su-57 एक ऐसा एयरक्राफ्ट है जिस पर दुनिया भर की नज़र बनी हुई है और चाइना के ज़ुहाई एयर शो 2024 में ये पार्टिसिपेट भी कर रहा है। ये एयरक्राफ्ट अपनी एडवांस कैपेबिलिटी के लिए जाना जाता है और अगर हम रशियन साइड की बात मानें तो अब ये कॉम्बैट प्रूवन भी हो चुका है। हालांकि इसके प्रमाण तो अभी तक नहीं मिले हैं ज़्यादा, लेकिन अगर हम इंटरनेशनल मीडिया की रिपोर्ट्स की बात मानें तो कई suppression of enemy air defence mission हुए हैं जहां पर Su-57 Felon ने पार्टिसिपेट किया है और यूक्रेन के अगेंस्ट इसका इस्तेमाल Russia के द्वारा किया गया है। ये एयरक्राफ्ट अपनी एजिलिटी और एडवांस टेक्नोलॉजी के लिए जाना जाता है और इसको नेटी, अ, नेटो रिपोर्टिंग नेम Felon प्रदान किया गया है। इसे F-22 Raptor और F-35 Lightning 2 का जवाब माना जा रहा है Russia की तरफ से, और अब Russia इसको जो मित्र देश हैं उनके जो अलग अलग एयर शोज हैं उनमें ले जाने की तैयारी कर रहा है। अगर हम रशियन मीडिया आउटलेट की बात माने तो उनका कहना है कि अब Russia काफ़ी एग्रेसिव वे में इसको पिच करेगा और जितने भी प्रतिष्ठित एयर शो होंगे उसमें अब आपको Su-57 Felon की जो झलक है वो देखने को मिलने वाली है। और इसके बाद से भारत में जो defense enthusiast है इनके मन में काफ़ी ज़्यादा उमंग जगी है कि शायद यहाँ पर ये एयरक्राफ्ट हमें जो Aero India 2025 है इसमें देखने को मिल सकता है। आपको याद दिला दें कि अभी 2023 में जो Aero India हुआ था उसके पहले भी पहले Russia की तरफ से कहा गया था कि वो Su-75 का स्केल मॉडल और Su-57 Felon का जो एयरक्राफ्ट है एक्चुअल वो भारत में लेकर आएंगे, लेकिन ऐसा हुआ नहीं था और वो रिपोर्ट फिलहाल मिथक साबित हुई। लेकिन अब यहाँ पर चांसेस ज़्यादा हैं कि Russia अगर एक के बाद एक एयर शोज़ को अटेंड करने की बात कर रहा है तो वो Aero India को मिस बिल्कुल भी नहीं करना चाहेगा। और अगर ऐसा आता है तो आपको Su-57 Felon की जो एक स्पेशल अपीयरेंस है ये Aero India 2025 में देखने को मिल सकती है। इस पॉइंट ऑफ टाइम पे हम बता दें कि ये सिर्फ मीडिया के हवाले से और डिफेंस एनालिस्ट के जो बयान है उन पर आधारित है खबर। Russia की तरफ से इसकी पुष्टि नहीं की गई है कि वो Aero India में आएंगे या नहीं। लेकिन जिस प्रकार के भारत और रूस के संबंध है और जिस प्रकार Russia अपने एडवांस स्टेल्थ फाइटर से हर बार भारत का नाम जोड़ रहा है, ये एयरक्राफ्ट संभावित है कि हमें देखने को मिल जाए, क्योंकि भारत ऑलरेडी इस प्रोग्राम का हिस्सा तक रह चुका है, जहां पर भारत ने 2018 से इस प्रोग्राम को तब बाहर किया था जब भारत को ऐसा महसूस हुआ था कि ये एयरक्राफ्ट उनके प्लान के हिसाब से तैयार नहीं किए जा रहे हैं और भारत को इनके स्टेल्थ कैरेक्टरिस्टिक और दूसरी चीज़ों से वहाँ पर शिकायत थी और भारत ने एक हैवी इन्वेस्टमेंट भी कर रखी थी। और आपको याद होगा उसके बाद से भारत ने AMCA प्रोग्राम की शुरुआत करी थी, लेकिन Russia जो है वो लगातार भारत के ऊपर दबाव बनाता रहा कि भारत इस प्रोग्राम को फिर से ज्वाइन करे और उन्होंने जो India स्पेसिफिक वेरिएंट है और ट्विन सीटर वेरिएंट है Su-57 Felon के, इनका तक का प्रस्ताव दिया था और अभी तक भारत की तरफ से आधिकारिक इस पर कोई रिस्पॉन्स नहीं गया है। तो एक्सपर्ट्स ये मानते हैं कि संभावित है कि अपने इन दावों को मजबूत करने के लिए, अपने प्रपोजल को मजबूत करने के लिए और जो हमारा MRFA है इसमें Su-57 की एंट्री कराने के लिए ये एयरक्राफ्ट हमको Aero India में देखने को मिल सकता है, क्योंकि अगर F-35 Lightning 2 आ सकते हैं भारत में तो Su-57 के आने में हमें कोई आश्चर्य भी नहीं होगा। और भारत के तमाम पूर्व वायुसेना के अधिकारी भी इस समय इस एयरक्राफ्ट की संभावनाओं से इनकार नहीं कर रहे हैं, क्योंकि बहुत सारे लोगों का ये मानना है कि Russia को अच्छे से पता है कि जो एक्सपोर्ट कस्टमर है, एक्सपोर्ट पोटेंशियल है, वो भारत से ही उनको ज़्यादा देखने को मिलेगा और यही कारण है कि Russia अपने जितने भी एडवांस फाइटर है वो भारत के समक्ष प्रस्तुत कर रहा है। Su-57 के प्रोडक्शन की बात करें तो इनका मास प्रोडक्शन शुरू हो चुका है और 2026 से 27 तक बड़ी संख्या में इनको ऑपरेट करने का जो लक्ष्य है ये खुद Russia के द्वारा रखा गया है। लेकिन अब ये कहना कि भारत इनको एक्सेप्ट करेगा ये जल्दबाजी होगी। हाँ, इसमें हम इनकार नहीं कर सकते कि भारतीय वायुसेना इनको कंसीडर नहीं कर रही है, लेकिन इनको खरीदा जाएगा इस बात में भी अभी संशय बना हुआ है। और अगली बड़ी update Tedbf versus Rafale M को लेकर है। दोस्तों, Tedbf और राफेल एम को लेकर जो डिबेट है ये शायद कभी खत्म नहीं होगी, लेकिन अब यहाँ पर जो गंभीरता के साथ निर्णय है वो लेने की आवश्यकता है। भारतीय नौसेना के कमोडोर जयदीप मावलांकर सर, जिनको आप सब LCA navy programme से काफ़ी अच्छे तरीके से परिचित होंगे, उन्होंने ये कहा है कि जो LCA नेवी के बाद जो twin engine deck based fighter भारतीय नौसेना के लिए प्लान किया जा रहा है, अब इसमें भारत सरकार गंभीरता से विचार नहीं कर रही है और उन्होंने इस बात को लेकर चिंता व्यक्त करी है कि राफेल एम पर हमारा ज़रूरत से ज़्यादा ध्यान देना कहीं ना कहीं Tedbf प्रोग्राम को नुकसान पहुंचा रहा है और उन्हें इस बात का डर भी है कि कहीं राफेल एम पर हमारी जो ओवर कमिटमेंट है ये आने वाले भविष्य में Tedbf के भविष्य को ही ख़त्म ना कर दे। उन्होंने कहा कि जो इंडस्ट्रियल स्ट्रेटजी पुश की जा रही है एलसीए नेवी के लिए, ये नौसेना के लिए भविष्य के जो Tedbf प्रोक्योरमेंट है इनको कमज़ोर कर दी जा रही है। मावलंकर सर का कहना सर्वथा निरर्थक भी नहीं है। दरअसल अभी तक Tedbf प्रोग्राम को जो मंजूरी है ये भी नहीं मिली है और आप सब जानते हैं जब तक किसी प्रोग्राम को सीसीएस का अप्रूवल नहीं मिलता हम उसकी एक्चुअल टाइमलाइन के बारे में कुछ भी नहीं कह सकते, क्योंकि 2026 में कभी ऐसा कहा जाता था कि इसकी पहली उड़ान आयोजित करी जाएगी, लेकिन जैसे हालात चल रहे हैं 2028 से 30 तक भी इसकी पहली उड़ान आयोजित हो जाए तो बहुत बड़ी बात होगी। Twin engine deck based fighter DRDO के आडा का प्रोजेक्ट है जो कि इस समय डिज़ाइन स्टेजेस में है और अभी इसको मंजूरी नहीं मिली है, इसलिए हम ये नहीं कह सकते कि जो प्रोटोटाइप डेवलपमेंट फेज है ये शुरू हो चुका है। लेकिन मावलंकर सर का ये मानना है कि हमारा जो एक्सेसिव फोकस है राफेल में, ये कहीं ना कहीं हमारी वो स्ट्रेटजी जिसमें हम सही मायने में आत्मनिर्भरता को प्राप्त करना चाहते हैं वो हमको कमज़ोर कर रही है। हम Tedbf पर ध्यान नहीं दे रहे हैं और आप जान लीजिए भले ही शॉर्ट टर्म के लिए राफेल एम हमारे लिए एक राहत की खबर लेकर आए, लेकिन अगर हम सही मायने में अपनी ताकत को बढ़ाना चाहते हैं तो twin engine deck based fighter जैसे प्लेटफॉर्म होंगे जो हमारे इस लक्ष्य को पूर्ण करने में अपना सहयोग देंगे। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और अपडेट्स के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।